यदि हाथ में मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा दोनों पास पास हैं, यानी कि दोनों के बीच में ज़्यादा गैप नहीं है, ऐसे लोग बहुत समझदार और सुलझे हुए व्यक्तित्व वाले होते हैं। ये लोग बहुत प्रैक्टिकल सोच वाले होते हैं। ये लोग कोई भी काम करते हैं तो अकेले करते हैं। इनके काम में यदि कोई दूसरा व्यक्ति टांग अड़ाता है तो इन लोगों को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। कभी-कभी तो यदि कोई दूसरा व्यक्ति टांग अड़ाता है तो ये लोग काम छोड़ करके भी चले जाते हैं, या तो फिर बेइज्जती करके उस व्यक्ति को भगा देते हैं, क्योंकि ये लोग बहुत सुलझे हुए व्यक्ति होते हैं। इनको ज़्यादा तीन पाँच से मतलब नहीं होता है। ये लोग पैसे कमाने में बहुत माहिर होते हैं। कहाँ से कैसे कितना पैसा कमाना है इन लोगों को पता होता है, और ये लोग नगद पैसा कमाने में विश्वास रखते हैं। ऐसा काम नहीं करते कि जिसमें पैसा आज नहीं दो साल बाद मिलेगा, चार साल बाद चार गुना होकर मिल जाएगा, पाँच साल बाद दस गुना होकर मिल जाएगा। इन सब चीज़ों में ये लोग विश्वास नहीं करते। ये तो नगद पैसा कमाने में विश्वास करते हैं और खर्चा भी बहुत सोच समझ करके करते हैं। यदि ज़्यादा खर्चा होने लगे तो फिर अपने व्यक्तिगत खर्चे में कटौती कर देते हैं, यानी कि दो शर्ट खरीदने से अच्छा एक ही शर्ट खरीद लेंगे, बाल हर महीने कटवाने से अच्छा छः महीने में एक बार कटवा लेंगे, मतलब अपने खर्चे में कमी कर देंगे, समझदार होते हैं। ये लोग जीवन में किसी भी व्यक्ति से संबंध एक बार बन जाने के बाद तोड़ते नहीं हैं। यदि किसी बात का इनको बुरा लग भी जाए तो भी ये लोग संबंध नहीं तोड़ते हैं, यानी कि संबंध बनाने में विश्वास रखते हैं, संबंध तोड़ने में नहीं। यदि किसी व्यक्ति से एक बार दोस्ती हो गई तो दोस्ती हमेशा बना करके रखने की कोशिश करते हैं। खैर, इन लोगों को किसी भी बात का बुरा जल्दी से लग जाता है और कोई भी बात को बहुत ज़्यादा महसूस करने वाले होते हैं, लेकिन यदि इनको किसी बात का बुरा लग भी गया तो भी सामने वाले व्यक्ति से ये नहीं कहते कि हमें तुम्हारी इस बात का बुरा लग गया। अपने मन ही मन में रखते हैं, बुरा लग गया तो कोई बात नहीं, लेकिन मन में ही रखते हैं। यदि किसी व्यक्ति से संबंध तोड़ना भी है तो मन ही मन में उस व्यक्ति से संबंध तोड़ देते हैं, बाहर प्रकट नहीं करते कि हम तुमसे संबंध तोड़ रहे हैं। यानी कि ये लोग जानते हैं कि कोई भी व्यक्ति कभी भी काम आ सकता है, इसलिए किसी से संबंध तोड़ते नहीं हैं। मन ही मन में किसी व्यक्ति से थोड़ा कम मतलब रखते हैं या किसी से थोड़ा ज़्यादा रखते हैं, लेकिन संबंध नहीं तोड़ते, संबंध बनाए रखते हैं। ये लोग ज़्यादा दूसरों से घुलना मिलना पसंद नहीं करते हैं, मिलनसार व्यक्तित्व वाले नहीं होते हैं। यहाँ तक कि ये लोग दूसरों को ज़्यादा फ़ोन भी नहीं करते, जब कोई काम होता है तभी फ़ोन करते हैं, वरना फ़ोन नहीं करते हैं। इसी कारण से इनके दोस्त मित्र या फिर इनके रिश्तेदार इनको स्वार्थी समझते हैं, लेकिन ये लोग सेल्फिश स्वार्थी नहीं होते हैं। ये लोग बस ज़्यादा किसी से घुलना मिलना पसंद नहीं करते हैं, अपने काम से काम रखते हैं। और इसी कारण से ये लोग बहुत परेशानियों के बाद भी अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि ये लोग हमेशा केवल और केवल अपने लक्ष्य पर ध्यान रखते हैं। इन लोगों के डिसीजन को बदल पाना बहुत मुश्किल है।
चाहे शादी का डिसीजन हो, चाहे नौकरी का, चाहे घर परिवार का या फिर प्रेम संबंध का, किसी भी चीज़ का यदि इन्होंने एक बार डिसीजन ले लिया तो फिर ये लोग अपने डिसीजन को नहीं बदलते हैं, क्योंकि ये लोग दृढ़ निश्चयी होते हैं। जो करना है सो करना है। ये लोग हमेशा समाज में सम्मान और अपने पास पैसा बनाए रखते हैं। ये लोग जानते हैं कि यदि समाज में सम्मान नहीं रहेगा तो फिर कोई भी व्यक्ति सीधे मुंह हमसे बात नहीं करेगा, और यदि हमारे पास पैसा नहीं रहेगा तो समाज में सम्मान नहीं रहेगा। तो इसलिए ये लोग सम्मान और पैसा दोनों के प्रति बहुत सतर्क रहने वाले होते हैं, बहुत फूंक फूंक करके कदम रखने वाले होते हैं। कई बार तो ये लोग अपने घर परिवार के लोगों को भी बहुत समझाते हैं। जैसे यदि ये लड़के हैं तो फिर अपनी बहन को बहुत समझाते हैं कि तुम ऐसा मत करो, वैसा मत करो। यदि ये लड़की हैं तो फिर अपनी छोटी बहनों को या छोटे भाइयों को समझाते रहती हैं हमेशा। यहाँ तक कि ये लोग अपने माता-पिता को भी समझाते हैं कि तुम्हें क्या करना है, और ये लोग सही सलाह भी देते हैं। इन लोगों के अंदर इतनी बुद्धि होती है, इतनी समझदारी होती है कि ये अपने माता-पिता को भी समझा सकते हैं, अपने माता-पिता को भी अच्छी सलाह दे सकते हैं। विशेषकर इन लोगों की जो पैसे को लेकर के समझ होती है ना, वो बहुत अच्छी होती है। यदि ये लोग पैसे से संबंधित कोई प्लान करते हैं तो बहुत अच्छा प्लान करते हैं। इन लोगों को जीवन में कभी भी कोई बड़ा लोन या फिर कोई बड़ा कर्ज परेशान नहीं कर सकता, क्योंकि ये लोग कभी कर्ज या लोन लेते ही नहीं हैं। पैसे को लेकर के बहुत सतर्क रहते हैं, कैसे पैसा कमाना है, कहाँ खर्च करना है, कितना कमाना है, कितना बचाना है, सब इनको पता है। अंत में एक बात हम कह दें कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा पास-पास हो, तब यदि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा एक ही बन जाएं, दोनों मिलकर के एक ही रेखा बन जाएं, तो फिर ऐसा नहीं होगा, उसका फल अलग है। इस विषय पर हम बाद में भी बात करेंगे, लेकिन आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।